नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 20 दिसंबर 2021 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है सोमवार का है, कृष्ण पक्ष की पहली तिथि है, नक्षत्र आद्रा है, योग शुक्ल है, दिन का जो करण है वो कौलव है और जो रात का करण है वह तैतिल है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वो शुरुआत होगा दोपहर एक बजकर चौवालीस मिनट से लेकर तीन बजकर पाँच मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजे से लेकर बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा सुबह आठ बजकर तेईस मिनट से लेकर नौ बजकर तिरालीस मिनट तक और यमगंड काल दोपहर ग्यारह बजकर चार मिनट से लेकर बारह बजकर चौबीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा मिथुन राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा हर्षल के साथ लाभ योग करने जा रहा है और बुध के साथ प्रतियोग भी करने जा रहा है। आज के दिन बुध और हर्षल का नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो काफी अच्छा दिन है आपके लिए। आज का जो दिन है थोड़ा बिजी डे साबित हो सकता है। जो भी महत्वपूर्ण काम है हाथ में ले सकते हो और बहुत सी बातें हैं जो कि आप करना चाहोगे आप और करोगे भी, और जो भी बातें करोगे, जो भी आप काम करोगे उसमें सफलता भी आपको काफ़ी अच्छी तरीके से मिल सकती है। आपके भाग्य भाव में स्थित बुध के साथ आप ही के राशि में स्थित हर्षल का नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग का होने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित हो गए। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आने वाले दो से तीन दिनों में आप हाथ में ले सकते हो और वो काफ़ी अच्छे तरीके से पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। आपको अगर कहीं ट्रैवलिंग करनी है, किसी को कोई कमिटमेंट देनी है, प्रॉमिसेस करना है, कोई भी बात अगर करनी है तो आने वाले दो से तीन दिनों में आप हाथ में ले सकते हो। जो मेष राशि के व्यक्ति जॉबलेस है उनको जॉब मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बनती है। काफ़ी अच्छे अच्छा दिन है, इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के अष्टम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आप और आपके व्यय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो दिन काफ़ी अच्छा है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह आपको मिल सकते हैं। पैसे के मामले में कुछ अच्छे विचार आ सकते हैं, कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट भी हो सकती है। तो दिन वैसे देखा जाए तो काफ़ी अच्छा होगा। घर के जो लोग हैं उनके लिए आज आपके पैसे खर्चे करने पड़ सकते हैं। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनकी जो मांगे हैं वो भी आज के दिन आपको पूरी करनी पड़ सकती है। आपके अष्टम भाव में स्थित बुध के साथ आपके व्यय भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होंगे। खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आने वाले दो से तीन दिन बहुत ही अच्छे और उसके जो अनुभव है आपको काफ़ी अच्छे आएंगे। आप दोनों में काफ़ी अच्छी जो अंडरस्टैंडिंग है या फिर केमिस्ट्री है वो देखी जाएगी। उसी प्रकार जो वृषभ राशि के व्यक्ति नए रिलेशनशिप में जाना चाहते हैं उनके लिए भी आने वाले दो से तीन दिन बहुत ही अच्छे और शुभ फलदायी साबित होंगे। आने वाले दो से तीन दिनों में कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बनती है। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है। आपके लाभ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। पैसे के बारे मामले में कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते, कुछ अच्छी बातें या फिर कुछ अच्छी खबर भी आपको मिल सकती है। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आज आपके ताल्लुकात काफ़ी अच्छे रहेंगे। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आपके सप्तम भाव में स्थित बुध के साथ आपके लाभ भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिन रिलेशनशिप के मामले में आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी साबित होंगे। घर के जो लोग हैं उनके साथ और आप अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ आपकी जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आप दोनों में काफ़ी अच्छा तालमेल भी देखा जाएगा। आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के षष्ठ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा सा कंफ्यूजिंग आपको लग सकता है। मतलब कई जो काम है वो हाथ में लोगे और आपको लगेगा भी कि वो काम पूरा पूरे होंगे, लेकिन थोड़ा सा मन गड़बड़ा जा सकता है। मन में थोड़ा सा ऐसी कोई बात हो सकती है जिसके आप निर्णय नहीं ले पाओगे। मन में काफ़ी ज़्यादा उलट पुलट हो सकती है। तो ध्यान रखिए आज के दिन थोड़ा शांत रहना ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार आपके षष्ठ भाव में स्थित बुध के साथ आपके दशम भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में आपकी काफ़ी ज़्यादा ट्रैवलिंग हो सकती है।
बहुत ही ज़्यादा। और वो जो ट्रैवलिंग रहेगी वो ट्रैवलिंग खास करके आपके आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेट करने वाली ज़्यादा होगी, तो उसके शुभ परिणाम ही आपको मिलेंगे। लेकिन आज के दिन के बारे में अगर देखा जाए तो आज आपका आज आपका जो मन है वो अस्थिर रहेगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके पंचम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो दिन काफ़ी अच्छा है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह आपको मिल सकते हैं। उसी प्रकार और पैसे के मामला में भी कुछ ऐसे आपको सोर्सेस मिल सकते हैं जिसके जिसके थ्रू आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। मित्र परिवार है, उनके साथ आज आपकी गपशप हो सकती है, मिलना जुलना हो सकता है, उनसे आपको कुछ, कुछ मदद भी मिल सकती है। तो मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा साबित होगा। उसी प्रकार आपके पंचम भाव में स्थित बुध के साथ आपके भाग्य भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहे हैं। तो आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही अच्छे और महत्वपूर्ण साबित होंगे, शुभ फलदायी भी होंगे। पैसे के मामले में कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिल सकते हैं। अभी तक आपने जो भी काम किया है अगर उसके कोई लाभ आपको नहीं मिल रहे मिल रहे तो आने वाले दो से तीन दिनों में वह आप काफ़ी अच्छे तरीके से मिल सकते हो। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो लक फैक्टर जिसे हम कहते हैं उसका अनुभव आने वाले दो से तीन दिनों में आप ले सकते हो। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी आप दोनों में जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर कुछ जो परिस्थितियाँ है वो काफ़ी अच्छी रहेगी, लेकिन आपके ऊपर जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाएगी उसकी वजह से थोड़ा सा मन में उथल पुथल हो सके, चल बिचल हो सकता है। तो उसी के ऊपर थोड़ा सा फोकस कीजिए। वैसे भी देखा जाए तो आपके पास प्रश्न काफ़ी होते हैं और जब तक आपको उसके उत्तर नहीं मिलते तब तक आप शांत नहीं हो पाते। तो उसी का थोड़ा बहुत अनुभव आज के दिन ज़्यादा आ सकता है और वो भी आपके कार्य क्षेत्र से रिलेट करने वाला ज़्यादा हो सकता है। तो अगर ऐसी कोई बात होती है तो बिल्कुल भी अशांत नहीं होना, एक दो दिन में जो बातें हैं नॉर्मल हो जाएगी। उसी प्रकार आपके चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ आपके अष्टम भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो घर के जो लोग होंगे उनके साथ आज आपके आने वाले दो से तीन दिन में आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार घर के जो लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना आने वाले दो से तीन दिनों में बन सकता है।
इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आपके सप्तम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण जो निर्णय है या फिर छोटे मोटे भी निर्णय होंगे वो बिल्कुल भी नहीं लेना। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। वैसे देखा जाए तो कॉन्फिडेंस भी आज आप में काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। आज आपके ट्रैवलिंग वगैरह हो सकती है, लेकिन ट्रैवलिंग के दरमियान जो काम आप हाथ में लोगे वो पोस्टपोन्ड हो जाएगा, मतलब वो पूरा नहीं हो पाएगा, लेकिन उसके संदर्भ में कुछ अच्छी बातें हो जाएंगी, लेकिन आज के दिन वो पूरे होने की संभावना थोड़ी कम दिखाई दे रही है। आपके तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ आपके सप्तम भाव का जो हर्षल है वह भी नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होंगे। भाग्य का साथ मिलना, इस प्रकार का कुछ अनुभव आने वाले दो से तीन दिनों में आपको मिल सकता है। जो भी आप काम हाथ में लोगे या फिर सोचोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। आने वाले दो से तीन दिनों में आपके बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग वगैरह है वो हो सकती है। महत्वपूर्ण निर्णय आने वाले दो से तीन दिनों में आप ले सकते हो और जो भी बातें इसके पहले आपसे नहीं हो रही तो जो भी पेंडिंग काम है वो भी आप हाथ में ले सकते हो। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है काफ़ी अच्छा साबित होगा, लेकिन यहाँ पर दो तीन बातें ध्यान में रखिए। थोड़ा सा आज के दिन जिसे हम आउट ऑफ the way जाके कोई कई कभी कभी कुछ काम करते हैं जिसकी वजह से हमें ये पता होता है कि कई लोगों के साथ वो काम हुआ है, लेकिन आपके साथ वो काम होने की संभावना आज के दिन थोड़ी कम दिखाई दे रही। तो उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक होगा, ज़्यादा मोहित नहीं होना, या फिर अगर आप कोई रिस्क लेके काम करते हो, आउट ऑफ the way जाके काम करते हो तो काम पूरा नहीं होगा, ध्यान रखिए। उसी प्रकार आपके द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ आपके षष्ठ भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आने वाले दो से तीन दिन बहुत ही अच्छे साबित होंगे। अनएक्सपेक्टेड लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। आपके जो मित्र परिवार है उनसे आपको मदद मिल सकती है। ऐसे ऐसा ऐसे पैसे जो कि कई दिनों से आपको नहीं मिल रहे थे उसमें ऑब्स्टिकल्स आ रहे थे, तो आने वाले दो से तीन दिनों में आपको मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। आपके जो मित्र परिवार है उनसे भी आने वाले दो से तीन दिनों में आपको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आप ही के राशि में स्थित बुध के साथ ही चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तू तू मैं मैं हो सकती है, बस उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। उसी प्रकार आप ही के राशि में स्थित बुध के साथ आपके पंचम भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होंगे।
कुछ अच्छे इंट्यूशंस आपको आ सकते हैं। आपके जीवन में किसी भी प्रकार के स्ट्रेस या फिर टेंशन्स या फिर प्रेशर में अगर आप रहोगे तो उस, उसके संदर्भ में ऐसे कोई इंट्यूशंस आने वाले दो से तीन दिन में आ सकते हैं। अगर आप उसके ऊपर काम करते हो तो वो जो स्ट्रेस या, या फिर टेंशन होगा वो भविष्य में आपको ज़्यादा प्रॉब्लम में नहीं लाएगा। आपको अगर आप जॉबलेस हो तो जॉब भी मिल सकती है, या फिर अगर आप व्यवसाय करना चाहते हो तो व्यवसाय के संदर्भ में भी कुछ अच्छी बातें, कुछ अच्छी खबर या फिर कुछ अच्छी अपॉर्चुनिटी वगैरह आपको आ सकती है। अब अगर आप विवाहित हो तो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ का जो समय होगा आने वाले दो से तीन दिनों में काफ़ी अच्छे तरीके से बीत सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के व्यय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और वो तकरार थोड़ी बढ़ भी सकती है। इसकी वजह से थोड़ा सा स्ट्रेसफुल आपका दिन साबित होगा। जहाँ पर आप काम करते हो वहाँ पर के जो सहकर्मी होंगे उनसे भी ज़्यादा नहीं उलझे, ये बात थोड़ी महत्वपूर्ण है। उसी प्रकार आपके व्यय भाव में स्थित बुध के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो हर्षल है वह षडाष्टक, वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो अगर आप किसी भी प्रकार का व्यवसाय करते हो तो आज के दिन या फिर आने वाले दो से तीन दिनों में आपको ऐसे कोई इंट्यूशन आइडियाज आपको आ सकते हैं या फिर मिल सकते हैं जिसके ऊपर अगर आप काम करते हो तो भविष्य में जाकर आपको उसके कुछ अच्छे फ़ायदे वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। अगर आप धार्मिक या फिर आध्यात्मिक मार्ग में हो तो इंट्यूशन जैसे मार्ग, इंट्यूशन जैसी बातें वो आपको मिल सकती हैं। तो दिन आपके लिए वैसे देखा जाए आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके तृतीय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर तू तू मैं मैं हो सकती है। आपके रिलेशनशिप में छोटी मोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। आपकी भावनाओं के ऊपर थोड़ा सा संयम रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार आपके लाभ भाव में स्थित बुध के साथ आपके तृतीय भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिन आपके आ, अगर आप किसी के रिलेशनशिप में तो उनके लिए काफ़ी अच्छे साबित होंगे। आप दोनों में बहुत ही अच्छी हारमोनी देखी जाएगी, अच्छी मिसअंडरस्टैंडिंग भी देखी सक देखी जाएगी। आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो रिलेशनशिप में व्यक्ति है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है और अनएक्सपेक्टेड लाभ, ऐसे लाभ जिसके बारे में आपने सोचा नहीं था या फिर ऐसे पेंडिंग लाभ जो को जो कि आपको कई दिनों से नहीं मिल रहे थे वो आने वाले दो से तीन दिनों में मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। इसका पूरी तरह से लाभ लीजिए।
इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके दशम भाव में स्थित बुध के साथ ये चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित हर्षल के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। आज के दिन आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे, लेकिन वह आराम आपको नहीं मिलेगा। तो थोड़ा सा स्ट्रेस होगा, चिड़चिड़ापन देखा जाएगा, तो उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तू तू मैं मैं हो सकती है। आपके दशम भाव में स्थित बुध के साथ आपके द्वितीय भाव का जो हर्षल है वो नवम पंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ वहाँ के जो आपके सहकर्मी होंगे उनके साथ आपकी हारमोनी बहुत बहुत अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार उनसे आपको कुछ अच्छी मदद मिल सकती है या फिर जो भी इंट्यूशंस आप लगाओगे काम के दरमियान उसकी काफ़ी अच्छी एप्रिसिएशन आपको मिल सकती है। तो काफ़ी अच्छे दिन होंगे आने वाले दो से तीन दिन। दोस्तों, ये था दिनांक 20 दिसंबर 2021 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।